नमस्कार दोस्तों, आज अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं कर्क राशि में राहु केतु का जो गोचर 2022 अप्रैल में जो होने वाला है। अप्रैल महीने में 2022 को राहु केतु का गोचर मेष व तुला राशि में होने वाला है। राहु वृषभ राशि छोड़कर मेष राशि में प्रवेश करने वाले हैं। वहीं केतु दे केतु महाराज वृश्चिक राशि को छोड़कर तुला राशि में प्रवेश करने वाले हैं। इन, इन दोनों का जो गोचर है वो 18 महीनों तक आपके मेष व तुला राशि में रहने वाला है। कर्क राशि में दसम भाव से गोचर करेंगे राहुदेव और केतुदेव जो गोचर करेंगे वो चौथे भाव से गोचर करेंगे। दशा भाव आपका दसम भाव आपका कर्म भाव है, चौथा भाव आपका सुख का भाव है। तो राहु केतु के इस गोचर से कर्क राशि फल वालों आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ने वाला है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। ध्यान से सुनिएगा वीडियो को। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल वाले बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। तो सुनिए दोस्तों, राहु आपको पता है क्रूर ग्रह है। वैदिक ज्योतिष में राहु ग्रह को कठोर वाणी, जुआ, दुष्ट कर्म, त्वचा के रोग आदि के बारे में बताया गया है। आपके टेंथ हाउस कर्म भाव में राहु का गोचर होने वाला है, तो आपके करियर क्षेत्र में उठापटक होना संभव है। अब देखिए राहु आपके क्या करेंगे, कर्क राशि में क्या फल देंगे, उसके बाद मैं बताऊंगा केतु देव आपके कर्क राशि में क्या फल देंगे। 18 महीनों का गोचर में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। राहु आपके दसवें भाव यानी कर्म भाव से गोचर करने से नौकरी पेशा लोगों को थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है। आपके करियर में उठापटक शुरू हो जाएगी, क्योंकि इस अवधि में आपको अपने कार्यस्थल पर राजनीतिक भार झेलना पड़ सकता है। आपके ऊपर पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा होगी, आपके काम के क्षेत्र में बहुत पॉलिटिक्स होगी। नौकरी बदलने की योजना बना रहे हैं तो इस दौरान आपको अपनी नौकरी बदलने के लिए और अपना कार्य बदलने के लिए अच्छे मौके मिल सकते हैं। नौकरी खज के खजाने आपको नौकरी को खोजने के लिए थोड़ी ज़्यादा कोशिश करनी पड़ेगी, संघर्ष काफ़ी ज़्यादा करना पड़ेगा, मेहनत खूब करनी पड़ेगी। सरकारी कर्मचारियों को इस अवधि में स्थानांतरण का आदेश मिलने की आशंका है। आपके कोई स्थानांतरण ट्रांसफ़र हो सकता है। जो जातक IT industry से जुड़े हैं उनके लिए समय अनुकूल है। इस दौरान वह अपनी योग्यता साबित करने में सफलता हासिल कर सकेंगे। साथ ही आपके काम को जो जातक व्यवसाय के मालिक हैं और विदेशी ग्राहकों से साथ काम कर रहे हैं, रबर, शीशा और धातु निर्माण करते हैं, उनके व्यवसाय में वृद्धि हो सकती है, आर्थिक लाभ कमा सकते हैं। जैसे कि राहु आपके लाभ भाव से गोचर करके आएंगे टेंथ हाउस में, तो व्यापार की दृष्टि से भी आपको लाभ जरूर कराएंगे, लेकिन व्यापार से आपको कहीं ना कहीं चेंज, व्यापार में कुछ चेंज करना पड़ सकता है, कुछ बदलाव लाना पड़ सकता है। बदलाव लाओगे तभी आप सफलता की ओर सफलता के क्षेत्र में जाओगे। अब बात करते हैं आपको केतु देव के बारे में। केतु आपके कैसे आपको फल देगा? देखिए, केतु आपके चौथे भाव से गोचर करेगा, जो कि पढ़ने वाले छात्रों की पढ़ाई में कुछ व्यवधान उत्पन्न करेगा। पंचम भाव से गोचर करके चौथे भाव में राहुदेव जाएंगे तो इस अवधि में खुद का खोया हुआ जो प्यार आपने प्रेम खोया था वो आपको वापस मिल सकता है, आपको उनकी याद आ सकती है, जिसका सीधा प्रभाव उनके प्रदर्शन पर पड़ सकता है। आपके जीवन में थोड़ा सा इमोशनल नेचर बन सकता है, आप काफ़ी ज़्यादा इमोशन आपके लाइफ में हो सकते हैं। आपके घर का माहौल बहुत खुशहाल रहेगा, प्रफुल्लित रहेगा, बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस आपके लाइफ में घर में काफ़ी ज़्यादा रहेगी। आपके परिवार के सदस्यों के बीच कुछ अनबन बन सकती है, कुछ झगड़े भी हो सकते हैं, जिससे आपके घर की शांति भंग हो सकती है। आपको यह सलाह दी जाती है कि इस अवधि में किसी भी संपत्ति में निवेश न करें, कोई घर, कोई नया घर लेने की ना सोचें, क्योंकि आप किसी गलत सौदे का शिकार हो सकते हो। इस दौरान आपकी माँ का स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि चौथे भाव आपका माँ का भी भाव है, तो माँ को थोड़ा बहुत दिक्कत समस्या हो सकता है, जिस वजह से आपका काफ़ी तनावपूर्ण रह सकते हो। बार बार आपको इलाज के लिए चिकित्सक चिकित्सकों को भी बदलना पड़ सकता है। इस दौरान आपके झुकाव को कुछ नई चीज़ों को सीखने की ओर रह सकता है, विशेष रूप से कंप्यूटर की नई भाषाओं, विदेशी बाज़ारों के बारे में ज्ञान प्राप्त करने की ओर आपका झुकाव बढ़ सकता है। विद्यार्थी वर्ग के लिए थोड़ा मन आपका शांत रहेगा, आपका एक जगह मन नहीं लगेगा तो दिक्कत समस्या आपको हो सकती है, इस चीज़ का ध्यान रखें। कर्क राशिफल वालों, चौथे भाव से केतु का गोचर से दृष्टि आपके जो पड़ेगी, पांचवी दृष्टि आपके अष्टम भाव पर पड़ रही है, सातवीं दृष्टि कर्म भाव पर पड़ेगी और नौवीं दृष्टि नुकसान भाव पर पड़ेगी। तो आपके बड़ी बीमारी होने का, मन का शांत, डिप्रेशन, स्ट्रेस होने के चांस बन सकते हैं। लव में ब्रेकअप हो सकता है, लव लाइफ में ब्रेकअप होने के चांसेस बनते हैं। मन आपका काफ़ी अशांत रहेगा, एक जगह स्टेबल नहीं रहेगा। वहीं राहुदेव की जो दृष्टियाँ हैं वो आपके धन भाव पर पड़ेगी, चौथे भाव पर पड़ेगी और आपके नौकरी हाउस पर पड़ेगी। तो धन में वृद्धि करेगा राहु आपका। नौकरी चेंज करना चाहते हो या नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हो तो आप मेहनत करें, संघर्ष करें, आपको रिजल्ट बहुत पॉजिटिव मिलेंगे। राहु केतु के लिए इतना ही। राहु केतु आपके गोचर में आपको अगर उपाय करना है तो उपाय क्या करें, प्रतिदिन सुबह माथे पर केसर का तिलक लगाएं, जिससे आपको केतु का काफ़ी अच्छा प्रभाव मिलेगा। और राहु के लिए शाम को इवनिंग में गली के कुत्तों को दूध और रोटी खिलाने से राहु का प्रभाव अच्छा मिलेगा और आपको बेनिफिट होगा। धन्यवाद दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। जय माता दी।